नमस्कुकार दोस्तों मैं मिनाक्षी अपनी आज की इस वीडियो में लेखी हम यह डिजाइन यह है इसका फ्रंट पार्ट आगया कह इससा और यह है इसका बैक पार्ट पीछे कह लेंग यह जो डिजाइन है इस design के लिए हमें 2 के multiple में फंदों की जरूरत होगी और इसके होंगे 4 edge stitch 12 edge stitch दोनों तरफ आज का जो design है वो हम डालेंगे 16 फंदों के साथ 16 फंदे मतलब 4 फंदे edge stitch और 12 फंदे होंगे हमारे design के तो अभी जो हम अपने design शुरू करते हैं यह हम अपनी बुनाई के सीधी तरफ है पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे यह हमारा एच्टिच है दूसरा एच्टिच हम सीधा बुनेंगे यह दो फंदे बुने के बाद जो अगले दो फंदे हैं उनके आगे से पहला फंदा दूसरा फंदा यह जो दूसरे और तीसरे फंदे के बीच में जो गैप है उसमें स्लाई डालके हम इस तरह से एक लूप निकालेंगे यह लूप निकालके इसे हम उल्टे हाथ की स्लाई के उपर इस तरह से डाल देंगे अब यह होगे हमारे पास तीन फंदे अब हम उनको अपनी तरफ करेंगे और उसके बाद यह जो लूप और पहला फंदा इन दोनों को इकठा इस तरह से उल्टा बुनेंगे दूसरा फंदा उल्टा अकेला बुलेंगे अब फिर उनको पीछे करेंगे यह दो फंदे जो हैं इनके आगे से इस तरह से स्लाई डालते हुए यहां से हम इस तरह से लूप निकालेंगे लूप निकालके इसको उल्टे हाथ की स्लाई पे डाल देंगे अब उनको अपनी तरफ किया और पहले दो फंदे एक लूप और एक इसके साथ अगला फंदा पहले दो फंदे इकठे बुनेंगे दो का एक करेंगे और अगला एक फंदा अकेला बुनेंगे बुने दोनों ही उल्टे है फिर उनको पीछे किया अगले दो फंदों के बीच में से इस तरह से लूप निकाला लूप को उल्टे हाथ की स्लाई पे डाला उनको अपनी तरफ किया पहले दो फंदे लूप और पहला फंदा इन दोनों को मिला के उल्टा इकठा बुनेंगे और अगला फंदा अकेला उल्टा बुनेंगे अब फिर उनको पीछे किया अगले दो फंदों के बीच में से इस तरह से लूप निकाला, लूप को उल्टे हाथ के स्लाई पे इस तरह से डाला, उनको अपनी तरफ किया, पहले दो फंदे हम इकठे बुनेंगे, लूप और पहला फंदा, और उसके बाद अगला फंदा अकेला उल्टा बुनेंगे, तो उसे उल्टे हाथ की स्लाई पे डालेंगे लूप और पहला फंदा दोनों को मिलाके इकठा बुनेंगे अगले फंदे को अकेला बुनेंगे इस तरह से में जो हमारा डिजाइन है वो सारा इसी तरह से ही बुना जाएगा ये जो दो फंदे हैं दो के आगे से लूप निकालना है लूप और पहले फंदे को इकठा बुनना है और उसके बाद अगला फंदा अकेला बुनना है उनको पीछे किया ये हैं हमारे लास्ट दो एच स्टिच दोनों को सीधा बुना ये होगी हमारे डिजाइन की पहली स्लाई, दूसी स्लाई सारी उल्टी बुनेंगे, पहला एच स्टिच उल्टी तरफ से बिना बुने उतारेंगे, उसके बाद पूरी स्लाई हमने उल्टी बुननी है, सारे फंदे हम उल्टे बुनेंगे अब आगे हम अपनी तीसी स्लाई पे सीधी दूसरी और सीधी रूल्टी मिला के तीसरी अब यहां पे पिछली बार जब हमने डिजाइन शुरू किया था तो पहले दो एज स्टिच उसके साथ ही हमने डिजाइन शुरू कर दिया था लेकिन जब हमने तीसी स्लाई डालनी है उसमें पहला फंदा एज स्टिच बिना बुने उतारेंगे दूसरा एज स्टिच सीधा बुनेंगे इसके बाद अगला फंदा जो है उसको उल्टा बुनेंगे अब उनको पीछे किया फिर वैसे ही दो फंदों के बाद लूप निकाला उल्टी तरफ से दोनों को उल्टा इकठा बुना फिर एक फंदा बुना मतलब जिस तरह से ये जो दो फंदे हैं दो फंदों को जिस तरह से हम डिजाइन के लिए बुनते आ रहे हैं उनको उसी तर से बुनना है, लूप निकालना है, लूप को उल्टे हाथ की स्लाई पे डालना है, और उसके बाद उन दोनों फंदों को उल्टा इकठा बुनना है, और जो नेक्स्ट फंदा है, दो में से जो अगला फंदा है, उसको अकेले ही उल्टा बुनना है, जो में डिजाइन दो फं इसके बाद जब हमने तीसी स्लाइब में डिजाइन डालना है तो एच स्टिच के साथ एक फंदा उल्टा बुनना है उसके बाद हम डिजाइन डालेंगे इस तरह से, अब यहाँ पर तीसी स्लाइ में हमने हेच स्टिच के साथ हमारा एक फंदा उल्टा था, तो यहाँ एड में भी दो एच स्टिच हैं, तो उससे पहले एक फंदा उल्टा आएगा, और यह एच स्टिच दोनों ही सीधे बुने जाएंगे, इससा स्लाइब में पहला फंदा बिना बुने उतारा और उसके बाद पूरी स्लाइब बुने हैं मतलब जतनी उल्टी इसा होती है भोम हंवा एक उल्टी इयां और एक यहा है अब जब हमने त्पीसे चुअ में टाला है तो डिजाइन हमारा इन दोनों के बीज़ में बनेगा अगर आप चाहते हो इसको बिल्कुल सीधा सिलाना तो जो पहली सिलाइऑ है सीधी तरफ से तो हम बार बार टीसरी बार जितने सीधी सिलाइऑ होँगी तो हम दूसरी स्लाइ इन दोनों को दोराएंगे और अगर हम इसको इस एफेक्ट के साथ किये पहले दो, दो के बाद जो नेक्स लाई में ये डिजाइन बीच में है तो इनको चार्स लाई में दोराते हुए अपना डिजाइन पूरा करेंगे